किस फुई इसके लिए सबसे पहले हम क्रोम ब्राउजर में जाएंगे क्रोम ब्राउजर ओपन होते ही कोने में आपको त्री डॉट दिखेगा उस त्री डॉट पर हम क्लिक करेंगे अब और इसके बाद हम थोड़ा नीचे आएंगे आपको एक option दिखेगा desktop site desktop site पर क्लिक करेंगे desktop site क्लिक करने के बाद उपर search बार में आपको youtube.com सर्च करना है ज्यासे ही हम youtube.com लिक कर सर्च करेंगे हमारा यूट उपन होके आ जाएगा जैसे ही YouTube open होता है आपको चैनल को sign in कर लेना है देखिए मैंने अपने चैनल को already sign in कर चुका हूँ जैसे ही आप sign in करेंगे कोने में आपका logo दिख जाएगा right side कोने में उपर के side में आपको एक आपका चैनल का logo दिखता है उस logo पे आपको click करना है फिर इसके बाद योर चैनल पे click करना है योर चैनल के बाद customize channel पे click करना है जैसे ही customize channel पे click करेंगे एक नया page open होके आजाएगा जिसमें उपर की तरव आपका subscriber count दिखाएगा उस subscriber count पे click करना है देखिए मेरा subscriber count दिखा रहा है उपर की side उस पे click करना है जैसे ही हम subscriber count पे click करेंगे हमारे left side में एक channel का option दिख जाएगा उस channel के option पे आपको click करना है देखिए मेरा channel का option दिख रहा है इस पे मैं click कर देता हूँ जैसे आप channel का option पे click करेंगे उसमें एक और option दिखेगा advance का देखिए मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ देखिए एक advance का option दिखा रहा है इस advance का option पे click करना है जैसे ही हम advance का option पे click करेंगे एक नया page open हो जाएगा जहां पे हमें subscriber height करना है अब यहां पे हम तोड़ा नीचे आ जाएंगे नीचे जैसे आएंगे देखिए subscriber count दिखा रहा है subscriber count के नीचे दो option है display the number of people subscribe to my channel do not display the number of people subscribe to my channel तो do not display दिखाना नहीं है तो do not display the number of people subscribe to my channel पे click करना है और save कर देना है जैसे ही हम save करेंगे 10 से 15 मिट के बाद हमारे channel से subscriber हाइड हो जाते हैं तो friends मेरे वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे channel पर नहीं है तो subscribe करना ना भूलें